कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala classes को और करें अपने CGPSC एंड व्यापम का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC pathshala में। CGPSC pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले फरवरी 2023 यानी कि फरवरी माह के करंट अफेयर्स पर। चलिए शुरू करते हैं, ध्यान दीजिएगा। CGPSC pathshala करंट अफेयर का मैगजीन मार्केट में अवेलेबल है, जिसे आप इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के इस मैगजीन को ले सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे mobile app CG books cart को डाउनलोड कर लीजिए, यहां से भी आप बुक को ऑनलाइन ऑर्डर करके घरों में फ्री होम डिलीवरी के माध्यम से मंगा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं टॉपिक, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले नंबर पर है धान खरीदी 2022-23। प्रदेश सरकार के द्वारा वर्ष 2022-23 में धान की खरीदी की जा चुकी है और कुछ नए आंकड़े सामने आए हैं जो कि आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। प्रदेश में धान खरीदी करने वाली संस्था का नाम है मार्कफेड। प्रदेश सरकार के द्वारा धान खरीदी का जो समय, जो तिथि निर्धारित किया गया था वो था 1 नवंबर 2022 से लेकर के 31 जनवरी 2023 के मध्य। लेकिन ध्यान दीजिएगा, इस तिथि से डायरेक्ट प्रश्न उठा सकता है या कथन आधारित प्रश्न बन सकता है। यहां पे 1 नवंबर की जगह आपको दे देगा 1 दिसंबर, 1 दिसंबर। अगर हम ये लास्ट ईयर की बात करें जो 2022-23 में जो धान खरीदी की गई, इससे पहले के वर्षों में प्रदेश सरकार के द्वारा धान की खरीदी 1 दिसंबर से लेकर के 31 जनवरी के मध्य की जाती थी। लेकिन इस साल प्रदेश सरकार ने धान खरीदी के लिए 30 दिनों का यानी कि एक महीने का अतिरिक्त समय दिया था। इस साल धान की खरीदी जो है आपके एक महीने पहले यानी कि 1 नवंबर 2022 से लेकर के 31 जनवरी 2023 के मध्य धान की खरीदी की गई। केंद्र सरकार के द्वारा जो धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित है वो सामान्य धान के लिए है 2040 रुपए प्रति क्विंटल, जबकि ग्रेड ए धान के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित है दो हजार सात, दो हजार साठ रुपए प्रति क्विंटल। जबकि प्रदेश सरकार के द्वारा राज्य के किसानों से 2500 रुपए प्रति क्विंटल के दर से धान की खरीदी की जाती है। प्रदेश सरकार ने लास्ट ईयर घोषणा किया है कि राज्य के किसानों से, राज्य के किसानों से 2640 रुपए प्रति क्विंटल की दर से धान की खरीदी की जाएगी। ठीक है, घोषणा किया गया था। अब ये घोषणा पर विचार किया जाएगा अभी जो बजट आने वाला है उस पर, लेकिन इस साल खरीदी 2500 रुपए प्रति क्विंटल की दर से हुई है। ठीक है, एक किसान अधिकतम प्रति एकड़ यानी कि एक एकड़ से 15 क्विंटल मैक्सिमम धान राज्य सरकार को बेच सकता है, यानी कि उपार्जन केंद्रों में जाकर के बेच सकता है। यह सीमा निर्धारित की गई थी। देखिए, इस साल जो धान के उपार्जन के लिए, धान को बेचे जाने के लिए धान खरीदी केंद्र जो बनाए गए थे उसकी संख्या थी चौबीस सौ संतानवे। चौबीस सौ संतानवे धान खरीदी केंद्र निर्धारित थे धान की खरीदी करने के लिए किसानों से। ठीक, देखिए बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बन सकते थे CGPSC प्री के एग्जाम में, लेकिन बहुत से ऐसे क्वेश्चन पूछे गए जिसके कोई हाथ पैर भी नहीं थे। ये काफी अच्छा क्वेश्चन था और इस साल काफी हाईलाइट में भी था। उम्मीद था कि इस साल इससे क्वेश्चन बनेगा, लेकिन पूरा बेड़ा गर्क कर दिया पीएससी ने। देखिए, धान खरीदी का जो लक्ष्य है प्रदेश सरकार के द्वारा इस साल, यानी कि वित्तीय, यानी कि खरीफ विपणन वर्ष 2022-23 में प्रदेश सरकार के द्वारा धान खरीदी का लक्ष्य निर्धारित किया गया था 110 लाख मैट्रिक टन, लेकिन इसके विपरीत धान खरीदी हुई आपके 107.5 लाख मैट्रिक टन, यानी कि लक्ष्य ज्यादा रहा, उसके विपरीत धान की खरीदी कम हुई। ठीक है, लगभग ढाई लाख मैट्रिक टन कम धान की खरीदी हुई है। ठीक, ये जो आपका 107.53 लाख मैट्रिक टन जो है ये 30.14 लाख हेक्टेयर रकबे का है। ठीक, ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका 107.53 लाख मैट्रिक टन धान की खरीदी प्रदेश के तेईस लाख इकचालीस हजार नौ सौ नौ सौ पैंतीस किसानों से की गई। पंजीकृत किसानों की संख्या लगभग साढ़े चौबीस लाख पच्चीस लाख के आसपास थी, वो पंजीकृत थे, लेकिन जरूरी नहीं कि जितने लोगों ने पंजीकरण कराया है वो सभी के सभी धान बेचने के लिए आए। ठीक है, यहां पर जो है पंजीकरण से कम यहां पे किसानों की संख्या आपको देखने के लिए मिलेगी। जो 107.53 लाख मैट्रिक टन जो धान की खरीदी हुई वो प्रदेश के तेईस लाख इकचालीस हजार नौ सौ पैंतीस किसानों से इतने धान की खरीदी हुई है, और धान का रकबा 30.14 लाख हेक्टेयर रकबा था। ठीक है, ये इस साल के आंकड़े हैं। नेक्स्ट है पंजीकृत राइस मिल, यानी कि जो धान की खरीदी हुई है अब उससे चावल बनाया जाएगा, तो उसके लिए भी गवर्नमेंट के द्वारा जो है राइस मिलों का पंजीकरण किया जाता है। पहले ये राइस मिलों की संख्या थी 2035, इस साल 249 राइस मिलों का जो है नए राइस मिलों का पंजीकरण किया गया है। तो इस साल पंजीकृत राइस मिलों की संख्या है बाईस सौ चौरासी, ठीक है, 2284, बाईस सौ चौरासी पंजीकृत राइस मिल है। ये नए आंकड़े हैं, इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। ठीक है, हो सकता है आगामी एग्जाम में प्रश्न बने। पंजीकृत राइस मिल की संख्या कितनी है? बाईस सौ चौरासी। हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है, सभी को याद रखना है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के राज्यपाल। छत्तीसगढ़ के नए राज्यपाल बनाए गए हैं श्री विश्वभूषण हरिचंदन। श्री विश्वभूषण हरिचंदन जो कि हमारे प्रदेश के सातवें राज्यपाल है, ठीक है, सातवें राज्यपाल है। ये सुश्री अनुसुईया उइके के स्थान पर हमारे छत्तीसगढ़ के राज्यपाल बने हैं। इनसे पहले सुश्री अनुसुईया उइके जी हमारे छत्तीसगढ़ की राज्यपाल थी, ठीक है। उनके पश्चात अब नए राज्यपाल बनाए गए हैं श्री विश्वभूषण हरिचंदन। श्री विश्वभूषण हरिचंदन छत्तीसगढ़ से पहले आंध्र प्रदेश, ठीक है, छत्तीसगढ़ से पहले आंध्र प्रदेश राज्य के ये राज्यपाल थे, ठीक है, आंध्र प्रदेश राज्य के राज्यपाल थे, इन्हें छत्तीसगढ़ का राज्यपाल बनाया गया है। ये हमारे प्रदेश के कौन से नंबर के राज्यपाल है? सातवें नंबर के राज्यपाल है। कैसे राज्यपाल? पूर्णकालिक, पूर्णकालिक राज्यपाल है। देखिए, एक होता है पूर्णकालिक, एक होता है कार्यवाहक, ठीक है। बहुत से न्यूज़पेपर में आपको पढ़ने के लिए मिल रहा होगा कि आठवें नंबर के राज्यपाल है, नौवें नंबर के राज्यपाल है, वो सभी गलत है। ध्यान दीजिएगा, ये सातवें नंबर के हमारे प्रदेश के पूर्णकालिक राज्यपाल है, ठीक है। अब ये आगे आपको डाटा दिखाऊंगा किस प्रकार से है। हमारे प्रदेश के जितने भी अभी तक राज्यपाल हुए उन सभी की सूची को देख लीजिए। इनका चेहरा जो है अब थोड़ा सा याद कर लीजिए, ठीक है। ये अब आगे सभी न्यूज़पेपर में आपको राज्यपाल के रूप में इन्हीं को देखने के लिए मिलेगा, ठीक। देखिए, ये है हमारे प्रदेश में राज्यपाल की सूची। यहां पर अगर आप देखेंगे तो दो जगह कार्यवाहक है। इन कार्यवाहक को लेकर के बहुत से न्यूज आर्टिकल बता रहे हैं कि हमारे प्रदेश के नौवें राज्यपाल है, हमारे प्रदेश के आठवें राज्यपाल है। लेकिन ये जो अगर हम बात करें, ये हमारे प्रदेश के सातवें पूर्णकालिक राज्यपाल है। गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल Website है वहां पर भी अगर आप जाकर के देखेंगे तो इनका सेवेंथ नंबर ही शो हो रहा है, जो सीजी विधानसभा Website है उसमें भी, ठीक। देखिए, हमारे प्रदेश के पहले राज्यपाल थे श्री दिनेश नंदन सहाय, जो कि 2000 से 2003 के मध्य हमारे प्रदेश के राज्यपाल थे। दूसरे नंबर पर थे लेफ्टिनेंट जनरल के एम सेठ, जो कि 2003 से 2007 के मध्य राज्यपाल थे। तीसरे नंबर पर थे श्री ई एस एल नरसिम्हन, जो कि 2007 से 2010 के मध्य हमारे प्रदेश के राज्यपाल थे। चौथे नंबर पर है आपके श्री शेखर दत्त, जो कि 2010 से 2014 के मध्य हमारे प्रदेश के राज्यपाल थे। इन्हीं बीच में जो है कार्यवाहक राज्यपाल के रूप में थे आपके श्री राम नरेश यादव, जो कि 2014 में हमारे प्रदेश में अल्पकाल के लिए कार्यवाहक राज्यपाल बनाए गए थे। पांचवें नंबर पे है आपके श्री बलराम दास जी टंडन, जो कि 2014 से 2018 के मध्य हमारे प्रदेश के राज्यपाल थे। उसके बाद जो है इन्हीं के कार्यकाल के बाद जो है श्रीमती आनंदीबेन पटेल को हमारे प्रदेश का कार्यवाहक राज्यपाल बनाया गया था। श्री आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश राज्य की राज्यपाल थी, उस समय हमारे प्रदेश में छत्तीस हमारे छत्तीसगढ़ में जो है राज्यपाल का पद रिक्त था, तो इन्हें अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया था छत्तीसगढ़ का, यानी कि छत्तीसगढ़ की कार्यवाहक राज्यपाल थी, जबकि पूर्णकालिक राज्यपाल कहां की थी? ये मध्य प्रदेश की थी। छत्तीसगढ़ भी इन्हें अतिरिक्त भार के रूप में सौंपा गया था। छठवें नंबर पर है आपके सुश्री अनुसुईया उइके जी, जो कि जो कि 2019 से लेकर के 2023 के मध्य हमारे प्रदेश की राज्यपाल रही, ठीक है। यहां पे ध्यान देना, जो सुश्री अनुसुईया उइके जी है, ये हमारे प्रदेश की पहली पूर्णकालिक महिला राज्यपाल थी, ठीक है। देखिए, पहली पूर्णकालिक महिला राज्यपाल कौन है पूछा जाएगा तो सुश्री अनुसुईया उइके जी। जबकि सातवें नंबर के पूर्णकालिक राज्यपाल कौन है पूछा जाए तो वो है श्री विश्वभूषण हरिचंदन, 2023 से निरंतर। अब ये तो हो गए हमारे प्रदेश के राज्यपाल की सूची, ठीक। इसके साथ साथ आपको जो है कुछ अन्य राज्यपालों के भी नाम आपको याद रखने हैं। अन्य राज्य के राज्यपाल कौन कौन से, जैसे कि आनंदीबेन पटेल, सॉरी आपके अनुसुईया उइके जी। अनुसुईया उइके जी हमारे छत्तीसगढ़ से अब कहां गई है? देखिए, अनुसुईया उइके जी जो कि छत्तीसगढ़ की राज्यपाल थी, अब इन्हें सौंपा गया है आपका मणिपुर। ये अब वर्तमान में मणिपुर राज्य की राज्यपाल है, ठीक। श्री विश्वभूषण हरिचंदन जो कि हमारे छत्तीसगढ़ के राज्यपाल है, तो छत्तीसगढ़ से पहले ये कहां के राज्यपाल थे? ये आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे, ठीक है। तो अब आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे, अब छत्तीसगढ़ में आए तो आंध्र प्रदेश का आंध्र प्रदेश का राज्यपाल किन्हें बनाया गया पूछा जाए तो यह बनाया गया है जस्टिस अब्दुल नजीर को, ठीक है, अब्दुल नजीर, अब्दुल नजीर, जस्टिस अब्दुल नजीर को जो है आंध्र प्रदेश का आपका राज्यपाल बनाया गया है। इसके साथ साथ आपको नाम याद रखना है रमेश बैस, जो कि हमारे छत्तीसगढ़ से संबंधित है, ठीक है, छत्तीसगढ़ से संबंधित है, छत्तीसगढ़ से आपके ये विधायक भी रह चुके हैं, आपके सांसद भी रह चुके हैं। ये पहले झारखंड, झारखंड के राज्यपाल थे, झारखंड के बाद जो है अभी वर्तमान में ये महाराष्ट्र के राज्यपाल बने हैं। कहां के? महाराष्ट्र के ये राज्यपाल बने हैं। इंपॉर्टेंट है, इन सभी का नाम आपको कम से कम इतने का तो नाम आपको याद रखना है, ठीक। ये जो आपके श्री विश्वभूषण हरिचंदन जी जो है ये उड़ीसा राज्य से संबंधित है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है PEN America Vladimir Nabokov award for achievement in international literature 2023, ठीक, जिसे शॉर्ट में आपका नाबाकोव अवार्ड भी कहा जाता है, नाबाकोव अवार्ड, ठीक है, जो कि अमेरिका की एक आपके गैर संगठन संस्था के द्वारा यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इसे साहित्य का ऑस्कर अवार्ड भी कहा जाता है, ठीक है। इस पुरस्कार को जो है साहित्य का ऑस्कर अवार्ड, ऑस्कर अवार्ड जो है फिल्म जगत में दिया जाने वाला पुरस्कार है। ये जो है साहित्य के क्षेत्र का, इसे क्या कहा जा रहा है? साहित्य के क्षेत्र का ऑस्कर, ठीक। हमारे प्रदेश के साहित्यकार विनोद कुमार शुक्ल जी को PEN PEN America Vladimir Nabokov award for achievement in international literature 2023 से सम्मानित किया गया। इन्हें पचास हजार डॉलर, ठीक है, पचास हजार डॉलर की राशि इन्हें दी जाएगी, ठीक, पुरस्कार के रूप में। देखिए ये क्या है, ये जो है आपका PEN America, PEN America award है, पेन अमेरिका, इसे शॉर्ट में कहा जाता है नाबाकोव अवार्ड। क्या कहा जाता है? नाबाकोव अवार्ड। ये सम्मान, ये जो है आपका दिया गया है विनोद कुमार शुक्ल जी को। देखिए नाबाकोव अवार्ड 2023 शॉर्ट में कहा जाता है, सम्मानित किया जा रहा है विनोद कुमार शुक्ल जी को, जो कि छत्तीसगढ़ के नांदगांव से संबंधित है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के नांदगांव से संबंधित है आपके विनोद कुमार शुक्ल जी। 2 मार्च को अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में ये अवार्ड सेरेमनी है। देखिए ये जो आपके विनोद कुमार शुक्ल जी है, ये हिंदी के शीर्षस्थ कवि, कहानीकार एवं उपन्यासकार है। इन्हें यह पुरस्कार विश्व साहित्य के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जा रहा है। पुरस्कार के रूप में इन्हें पचास हजार डॉलर, भारतीय मुद्रा में अगर हम बात करें तो इकचालीस लाख रुपए से अधिक राशि इन्हें प्रदान की जाएगी। यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले यह पहले भारतीय एशियाई मूल के लेखक है जिन्हें इस सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया जा रहा है। पहले भारतीय है, पहले भारतीय एशियाई मूल के लेखक है जिन्हें यह सम्मान से सम्मानित किया जा रहा है। इससे पहले जो आपके विनोद कुमार शुक्ल जी है, इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड 1999 से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। इस ईयर को भी आपको याद रखना है, ठीक है। इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड किस वर्ष प्रदान किया गया, तो 1999 में इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड से भी सम्मानित किया, किया जा चुका है। अगर इनके हम प्रसिद्ध रचनाओं की अगर हम बात करें तो जैसे दीवार में एक खिड़की रहती थी, दीवार में एक खिड़की रहती थी, नौकर की कमीज, खिलेगा तो देखेंगे, एक चुप्पी जगह, ये इनके कुछ फेमस रचनाएं हैं। ठीक है, ये चार को तो पहले याद रखिएगा। दीवार में खिड़की रहती थी, नौकर की कमीज, खिलेगा तो देखेंगे, एक चुप्पी जगह, ये फेमस रचना है। इसके साथ साथ हरे घास की छप्पर वाली झोपड़ी और बौना पहाड़, ठीक, वह आदमी चला गया गरम कोट पहनकर विचार की तरह, अतिरिक्त नहीं, सब कुछ होना बचा रहेगा, कभी के बाद अभी, यासी रासा त, पेड़ पर कमरा, महाविद्यालय, लगभग जय हिंद, आकाश धरती को खट खटाता है, एक कहानी, घोड़ा और अन्य कहानियां, घोड़ा और अन्य कहानियां, कविता से लंबी कविता आदि, ये इनकी प्रमुख रचना है। शुरू के चार रचनाओं को याद रखिएगा, जनरली क्वेश्चन इसी के इर्द गिर्द बनता है, ठीक है, लेकिन सभी को याद कर लेंगे तो अच्छा है। तो इसमें याद रखना है ये पुरस्कार नाबाको पुरस्कार कहां पर है, ये आपके अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में इसकी अवार्ड सेरेमनी हुई है। विनोद कुमार शुक्ल जी जो कि नांदगांव से संबंधित है, दो मार्च को ये अवार्ड सेरेमनी हुई है, पचास हजार डॉलर की राशि प्रदान की जा रही है। ये पहले भारतीय एशियाई मूल के लेखक है जिन्हें यह पुरस्कार प्रदान किया गया। ठीक, संगीत नाटक सॉरी साहित्य अकादमी अवार्ड से इन्हें वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के पंद्रहवें मुख्य न्यायाधीश। छत्तीसगढ़ के पंद्रहवें मुख्य न्यायाधीश बनने वाले हैं न्यायमूर्ति रमेश कुमार सिन्हा। ठीक है, न्यायमूर्ति रमेश कुमार सिन्हा जो है ये छत्तीसगढ़ के पंद्रहवें मुख्य न्यायाधीश बनने वाले हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ के जो वर्तमान चीफ जस्टिस है अरूप कुमार गोस्वामी, ये 10 मार्च 2023 को रिटायर हो जाएंगे। उनके रिटायरमेंट के बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट में कार्यरत, ये वर्तमान में जो आपके रमेश कुमार सिन्हा जी जो है ये बिलासपुर, ये सॉरी इलाहाबाद हाईकोर्ट में ये कार्यरत है। इसके पश्चात 10 मार्च के बाद ये छत्तीसगढ़ के पंद्रहवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में justice Ramesh Kumar Sinha Chhattisgarh high court के चीफ जस्टिस बनाए जाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार केंद्र सरकार से अनुशंसा की है। ठीक है, तो ये आपके 10 मार्च के बाद हमारे प्रदेश के पंद्रहवें पंद्रहवें मुख्य न्यायाधीश, यानी कि आपके बिलासपुर जो हाईकोर्ट है, हमारे प्रदेश का हाईकोर्ट कहाँ है, बिलासपुर में है, बिलासपुर हाईकोर्ट के पंद्रहवें चीफ जस्टिस होंगे। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें जैसे कि अब इलाहाबाद हाईकोर्ट से यहां आ रहे हैं तो इलाहाबाद हाईकोर्ट में जो है जस्टिस प्रीतिंकर दिवाकर, ये जो जस्टिस प्रीतिंकर दिवाकर है, ये इनकी शुरुआत वकालत के तौर पर हमारे छत्तीसगढ़ से ही हुई थी। बाद में ये ट्रा, इनका ट्रांसफर इलाहाबाद में हुआ। अब इलाहाबाद से ये जो है इलाहाबाद में कार्यरत रहते हुए ये अब वहां के चीफ जस्टिस बनाए जा रहे हैं।
उसके बाद कलकत्ता हाई कोर्ट के देख लीजिएगा, justice Ramesh Kumar Sinha Chhattisgarh high court और बाकी अन्य को भी देख लीजिए। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है कौन से नंबर के है, पंद्रहवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है लिथियम का भंडार। अभी हाल ही में हमारे प्रदेश के कोरबा जिले के कटघोरा के अंतर्गत कुछ स्थान है, जैसे कि महेशपुर, रामपुर और ना, और नवागांव, यहां पर जो है लिथियम के भंडारण प्राप्त हुए हैं। लिथियम जिसका उपयोग मोबाइल बैटरी बनाने में, लैपटॉप बैटरी बनाने में और आज के डेट में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल, चार पहिया वाहन, दो पहिया वाहन, जो आपके बैटरी से चलने वाले जो वाहन है उसमें इस लिथियम का भारी मात्रा में उपयोग हो रहा है। ठीक है, तो लिथियम का भंडार हमारे छत्तीसगढ़ में मिलना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। हमारे देश में लिथियम का बहुत बड़ा भंडार मिला है आपके जम्मू कश्मीर में, ठीक है, वैसे ही हमारे छत्तीसगढ़ में मिला है कहां पर, आपके कटघोरा में। देखिए कटघोरा के महेशपुर में, रामपुर में एक पहाड़ है जिसका नाम है आपका चकचकवा पहाड़। चकचकवा पहाड़ जो कि रामपुर कोरबा जिले के कटघोरा क्षेत्र के अंतर्गत आता है, यहां पर भी लिथियम के भंडार मिले हैं। देखिए जमीन से लगभग 80 फीट नीचे लिथियम की मौजूदगी होने की पुष्टि हुई है। विशेष क्या है, कटघोरा क्षेत्र में इससे पहले मानगुरु की पहाड़ियों में स्थित लिथियम ब्लॉक जो है ये भी इसके अंतर्गत शामिल है। प्रदेश सरकार जो है अभी मानगुरु की पहाड़ी का ई नीलामी करने का प्रयास कर रही है। ये जो मानगुरु की पहाड़ी में लिथियम का भंडार पहले भी मिल चुका है, ठीक है, लेकिन अभी जो नए जो भंडारण मिले हैं वो कहां पर है, महेशपुर, रामपुर और नवागांव। ठीक है, ये रामपुर के चकचकवा पहाड़, प्रश्न पूछ सक, पूछा जा सकता है कि चकचकवा पहाड़ में किस खनिज का भंडारण है, किस खनिज का भंडारण है, लिथियम का भंडारण है। प्रश्न पूछ सकता है मानगुरु की पहाड़ी कोरबा जिले में किस खनिज का भंडारण है, लिथियम खनिज का भंडारण है। ठीक है, इसका उपयोग जो है आपके मोबाइल या लैपटॉप की बैटरी और इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की बैटरी बनाने में इसका उपयोग होता है। ये कुछ इस तरीके के एविडेंस यहां पर मिले हैं, ठीक है, साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, पहाड़ों के नाम थोड़ा सा और शहरों के नाम याद रखिएगा, कटघोरा कोरबा याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ एसडीजी यानी कि sustainable development goal, Chhattisgarh SDG district progress report 2021, report कब की है, 2021, जारी किया गया है छत्तीसगढ़ राज्य योजना आयोग के द्वारा। इस रिपोर्ट को जारी किए जाने का उद्देश्य क्या है, सतत विकास लक्ष्य की समयबद्ध प्राप्ति सुनिश्चित करने एवं विकास का लाभ अंतिम छोर पर बैठे व्यक्ति तक प्रभावी रूप से पहुंचाए जाने के उद्देश्य से यह रिपोर्ट जारी की गई है। देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा सतत विकास लक्ष्यों का निर्धारित निर्धारण किया गया है, जिसका इस लक्ष्य को प्राप्त करने की जो जो आपका ईयर है वो डिसाइड किया गया है 2030। ठीक है, उसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रदेश सरकार ने अपने स्तर पर छत्तीसगढ़ एसडीजी यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम रिपोर्ट जारी किया है 2021 का। ठीक है, इसके अंतर्गत टोटल चार श्रेणी निर्धारित की गई है। जैसे कि अचीवर श्रेणी, अगर कोई जिला 100 अंक प्राप्त करता है, अंकों के आधार पर श्रेणी निर्धारित की गई है, कोई जिला 100 अंक प्राप्त करता है तो उसे अचीवर्स कैटेगरी के अंतर्गत रखा जाएगा। पैंसठ से पंचानवे अंक वालों को फ्रंट रनर कैटेगरी में रखा जाएगा। उसके बाद 50 से चौसठ के अंतर्गत आने वाले को परफॉर्मर कैटेगरी और 50 से कम वालों को एस्पायरेंट कैटेगरी के अंतर्गत रखा जाएगा। ठीक है, अगर हम देखें इस रैंकिंग में, इस देखिए इस रैंकिंग के अंतर्गत जो है प्रत्येक जिले को प्रगति के आधार पर स्कोर और रैंकिंग प्रदान किया गया। इसमें टोटल आपके बयासी, 82 इंडिकेटर यानी कि सूचकांक आप बोल सकते हैं आप, इंडिकेटर, टोटल 82 इंडिकेटर इसमें निर्धारित किए गए थे। ये इंडिकेटर और कुछ नहीं, प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही जो योजनाएं हैं, जैसे कि महतारी जतन योजना, आपका इसके अलावा नोनी नोनी सुरक्षा योजना, ठीक, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक, डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना, यानी कि प्रदेश सरकार के द्वारा जितनी भी योजनाएं चलाई जा रही है उस योजनाओं का उस योजनाओं का जिले के अंतर्गत कितनी सुचारू रूप से उसका संचालन हो रहा है, अंतिम छोर में बैठे व्यक्ति तक वो वो, वो योजना किस प्रकार से पहुंच रहा है, उसके आधार पर, प्रगति के आधार पर जो है आपके स्कोर और रैंक का निर्धारण किया गया। टोटल बयासी इंडिकेटर थे, 82 इंडिकेटर थे। इसके आधार पर छत्तीसगढ़ में टॉप पोजीशन पर रहने वाला जिला है आपका धमतरी जिला। धमतरी जिला जिसे बहत्तर अंक प्राप्त हुआ। सेकंड पोजीशन पर है राजनांदगांव जिसे सत्तर अंक प्राप्त हुआ। थर्ड पोजीशन पर बालोद और दुर्ग जिले को संयुक्त रूप से अड़सठ अंक। फोर्थ पोजीशन पर है बेमेतरा जिला जिसे सड़सठ अंक और फिफ्थ पोजीशन पर है गरियाबंद, महासमुंद और रायपुर जिसे पैंसठ अंक प्राप्त हुआ। अगर हम बात करें अचीवर्स कैटेगरी की तो कोई भी जो है हंड्रेड अंक नहीं लाया, तो ये जो है आपका अचीवर्स कैटेगरी के अंतर्गत कोई नहीं थे। अगर हम बात करें 65 टू 90, 99, ये ये कैटेगरी कौन सी है? ये कैटेगरी है आपके फ्रंट रनर की। तो ये सभी के सभी जो टॉप फाइव के जिले हैं ये फ्रंट रनर के अंतर्गत आते हैं, फ्रंट रनर श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। इसके नीचे परफॉर्मर और आपके एस्पायरेंट थे, लेकिन आपको टॉप फाइव के नाम याद रखने हैं, इतना नाम तो आपको कम से कम याद रखना है। ठीक, देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा सतत विकास को सुनिश्चित करने के लिए वैश्विक स्तर पर सत्रह सतत विकास लक्ष्य निर्धारित किए गए। टोटल सत्रह लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। यही प्रश्न आया हुआ है कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा आपके एसडीजी गोल यानी कि सतत विकास के अंतर्गत वैश्विक स्तर पर कुल कितने विकास लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, तो कितने? टोटल सत्रह। अब ये सत्रह लक्ष्य कौन कौन से, जैसे कि गरीबी खत्म करना, पर्यावरण रक्षा करना, आर्थिक असमता को कम करना, सभी के लिए शांति, न्याय सुनिश्चित करना, अच्छा स्वास्थ्य, अच्छा जीवन स्तर, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, लैंगिक समानता, साफ पानी, स्वच्छता, सस्ती एवं स्वच्छ ऊर्जा, टिकाऊ शहरी और एवं सामुदायिक विकास, ऐसे जो है टोटल सत्रह लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। प्रदेश सरकार जो है टोटल 82 इंडिकेटर यानी कि बयासी सूचकांक के माध्यम से, जिसमें कुछ नहीं, आपके प्रदेश में चलाई जा रही जो फ्लैगशिप योजनाएं हैं उसे जो है इंडिकेटर माना गया और उसके आधार पर रैंक बनाया गया है। इसमें याद रखना ये ये प्रश्न जो है पूछ सकता है कि प्रदेश सरकार द्वारा जारी Chhattisgarh SDG district progress report 2021 के अंतर्गत कौन सा जिला शीर्ष स्थान पर रहा, तो वो है आपका धमतरी जिला। ठीक, नेक्स्ट देखिए, millet on wheels. Millets, millets का मतलब होता है मोटे अनाज। देखिए हाल ही में आपका मिलेट्स ऑन व्हील इसका उद्घाटन किया गया है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। यह देश का पहला मोबाइल मिलेट कैफे होगा। मोबाइल मिलेट का मतलब यह नहीं जो हाथ में हम चलाते हैं स्मार्टफोन, वो मोबाइल नहीं। मोबाइल का मतलब होता है चलता फिरता। मोबाइल का मतलब क्या होता है? चलता फिरता। चलता फिरता आपका मिलेट कैफे, नाम से ही स्पष्ट है व्हील, यानी कि एक गाड़ी बनाई गई है जो शहर शहर में घूम करके जो है आपके मिलेट से बने हुए व्यंजन को परोसेगा। देखिए इसमें जो है, इसमें मिलेट्स के अंतर्गत रागी, कोदो, कुटकी से बने हुए लजीज व्यंजन परोसे जाएंगे। इसका उद्घाटन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 4 फरवरी 2023 को खरसिया रायगढ़ से किया गया। रायगढ़ में ही हमारे प्रदेश का पहला मिलेट कैफे भी खोला गया था। प्रश्न पूछा जाएगा प्रदेश का पहला मिलेट कैफे कहां है? रायगढ़ जिले में। और प्रश्न पूछा जाएगा मिलेट ऑन व्हील की शुरुआत कहां से हुई? रायगढ़ जिले से ही हुई। ठीक है, इसमें जो है उपलब्ध क्या क्या होगा? इसमें जो है मिलेट कैफे के अंतर्गत रागी से बना चीला, dosa, millet paratha, idli, millets Manchurian, pizza, कोदो की बिरयानी, कुकीज से बने पकवान आदि जो है इसमें प्रदान किए जाएंगे। इस मिलेट्स ऑन व्हील का उद्देश्य क्या है? मोटे अनाजों के उत्पादन एवं उपभोग करने के लिए यानी कि खाने के लिए लोगों को प्रोत्साहित करना। अगर आप ध्यान देंगे तो वर्ष 2023 जो है अंतरराष्ट्रीय स्तर पर वर्ष 2023 आपका इंटरनेशनल मिलेट्स ईयर यानी कि अंतरराष्ट्रीय मिलेट्स ईयर के रूप में मनाया जा रहा है। छत्तीसगढ़ के कांकेर जिले के नथियानावा गांव में मिलेट्स का सबसे बड़ा प्रोसेसिंग यूनिट भी स्थापित किया जा चुका है। इंपॉर्टेंट है, इतने फैक्ट याद रखने हैं। नेक्स्ट देखिए, ये देखिए, ये है आपका जो उद्घाटन किया गया है उससे कुछ फोटोज है। ठीक, हरी झंडी दिखा करके 4 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इस मिलेट्स ऑन व्हील का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ नवाचार आयोग। छत्तीसगढ़ नवाचार आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं श्री विवेक ढांड जी। श्री विवेक ढांड जो कि छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्य सचिव यानी कि पहले मुख्य सचिव भी रह चुके हैं और साथ ही साथ रेरा के पूर्व चेयरमैन भी रह चुके हैं श्री विवेक ढांड। छत्तीसगढ़ शासन द्वारा किए जाने वाले प्रशासनिक नवाचारों एवं विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं को प्रभावी क्रियान्वयन के लिए समय समय पर राज्य शासन को सुझाव देने के उद्देश्य से छत्तीसगढ़ राज्य नवाचार आयोग का स्थापना किया गया था और इसी के अध्यक्ष बनाए गए हैं आपके विवेक ढांड। ठीक, नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता, काफी कंट्रोवर्सी वाला है ये, इसको थोड़ा समझना। छत्तीसगढ़ी बेरोजगारी भत्ता काफी समय से मांग थी। चुनाव प्रचार के दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा अपने घोषणा पत्र में छत्तीसगढ़ के बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता दिए जाने का घोषणा किया गया था। ठीक है, काफी समय बाद यह घोषणा उन्होंने पूरा भी किया, लेकिन अगर आप इसके पात्रता की अगर आप जो देखेंगे, इसमें जो शामिल होने का जो लिमिटेशन देखेंगे कि कौन इसके अंतर्गत पात्र होगा, तो आपको पता चलेगा कि लगभग सभी के सभी इसके अंतर्गत बाहर है, सभी के सभी इसके अंतर्गत बाहर है। किसे दिया जाएगा कोई अता पता नहीं, ठीक, क्योंकि आज के डेट में कोई ना कोई व्यक्ति अपने घर का गुजारा बसारा करने के लिए कोई ना कोई नौकरी कर रहा है और इसकी पात्रता को देख करके आपको समझ में आएगा कि इसके अंतर्गत कौन शामिल होंगे, ये किसी को समझ में नहीं आ रहा। प्रदेश सरकार ने घोषणा किया है कि पच्चीस सौ रुपए प्रति माह बेरोजगारी भत्ता के रूप में प्रदान किया जाएगा। एक अप्रैल 2023 से यह बेरोजगारी भत्ता लागू किया जाएगा, ठीक है। अब इसकी पात्रता देखिए, राज्य शासन द्वारा बेरोजगारी भत्ता प्रदान किए जाने के मापदंड निर्धारित किए जा रहे हैं। इसके मुताबिक कम से कम बारहवीं उत्तीर्ण होना, चलो ये समझ में आता है, अच्छी बात है। बारहवीं उत्तीर्ण होने बारहवीं उत्तीर्ण बेरोजगार युवा ही बेरोजगारी भत्ता के लिए आवेदन कर सकेंगे, ठीक है। ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, ट्वेल्थ पास, ठीक। सेकंड, रोजगार कार्यालय में दो साल पहले पंजीयन होना जरूरी है, ठीक है। दो साल पहले का, दो साल पहले का रोजगार कार्यालय में पंजीयन जरूरी है, चलो ये दोनों ठीक है, ठीक। तीसरा बोल रहा है कि परिवार का कोई भी सदस्य ना तो शासकीय नौकरी और ना ही निजी कंपनी में नौकरी नौकरी हो, यानी कि अगर किसी परिवार का कोई भी सदस्य, यहां पर क्या बोल रहा है, परिवार का कोई भी सदस्य, चाहे माता पिता हो या परिवार में आपका बड़ा भाई, सगा भाई भी अगर या तो गवर्नमेंट नौकरी में है, ठीक है, या फिर निजी कंपनी में, प्राइवेट सेक्टर या किसी कंपनी में अगर वो कार्यरत है तो उसे बेरोजगारी भत्ता नहीं दिया जाएगा। अब एक परिवार है, उस परिवार का या तो पिता अपने परिवार को पालने के लिए कोई ना कोई नौकरी में होगा, ठीक है, भले उसकी सैलरी कितनी भी कम हो, या इसके साथ साथ जो है आपका जो उसका उसके परिवार के या तो कोई भाई शिक्षित होगा, वो किसी न किसी कंपनी में नौकरी में होगा, लेकिन ये तो आपका मापदंड नहीं हो सकता ना, ठीक। उसके बाद बोल रहा है कि पांच एकड़ से अधिक कृषि भूमि अगर किसी के पास है तो वो पात्र नहीं होंगे। समर्थन मूल्य पर अगर पचहत्तर क्विंटल धान बेच रहा है वो राज्य सरकार को, वो भी पात्र नहीं होगा, ठीक है। पात्रता के लिए न्यूनतम आय भी निर्धारित की जा रही है। अब यहां पर एक ये देखना चाहिए कि जो शासकीय नौकरी है या निजी कंपनी में जो नौकरी है उसमें न्यूनतम आय एक परिवार कितना कमा रहा है, कितना अर्जित कर रहा है, वो एक मापदंड होना चाहिए, ठीक है। पता चला सरकारी नौकरी है लेकिन वो उसके परिवार में किसी के पिताजी जो सरकारी नौकरी, लेकिन सरकारी नौकरी कैसे, मान लीजिए किसी एक शासकीय आपके संस्था में वो एक प्यून है, सैलरी ज्यादा नहीं रहती, ठीक है, लेकिन अगर वो शासकीय नौकरी में है तो वो पात्र नहीं होंगे, ऐसा कहा जा रहा है। तो ये थोड़ा सा अब ये समझ नहीं आ रहा कि ये इसमें किस किन्हें शामिल करना चाह रहे हैं। हाँ, एक ये चीज हो सकता है कि पात्रता के लिए जो न्यूनतम आय निर्धारित की जा रही है, यहां पर राज्य सरकार कुछ निर्णय ले सकती है। ठीक है, तो यह है आपका बेरोजगारी भत्ता पच्चीस सौ रुपए प्रति माह। अब कुछ महोत्सव है जिसे बताने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है, बस आपको डेट याद रखना है। अगर इससे प्रश्न पूछा गया तो डायरेक्ट डेट से प्रश्न पूछा जाएगा। पाली महोत्सव, पाली कहां पर है? ये को, ये आपके कोरबा में स्थित है। कोरबा में पाली, जहां पे आपके विक्रमादित्य द्वारा, ठीक है, बाणवंशी शासन विक्रमादित्य द्वारा बनाया गया एक आपका शिव मंदिर है, प्रशस्त शिव मंदिर। यहां पर 18-19 फरवरी, ठीक है, क्या है? शिव मंदिर है, प्रशस्त शिव मंदिर है। तो इस साल जो है आपका महाशिवरात्रि कब मनाया गया था? आपके 18 फरवरी को मनाया गया था। तो 18-19 फरवरी 2023 में जो है पाली महोत्सव मैदान, पंचायत कोरा झरिया, पाली, कोरबा में इसका आयोजन हुआ। दो दिवस, दो, दो दिवसीय मेला है, ज्यादा कुछ नहीं, बस सांस्कृतिक कार्यक्रम यहां पर आयोजित हुए। वैसे ही सिरपुर महोत्सव, सिरपुर महोत्सव जो है ये तीन दिवसीय आपका महोत्सव का आयोजन हुआ, पांच, छह और सात, ठीक है, पांच से लेकर सात तक जो है टोटल तीन दिन सिरपुर महोत्सव का आयोजन हुआ। देखिए ये ऐसे महोत्सव है जिससे केवल इनके डेट से ही क्वेश्चन बन सकता है, केवल डेट से क्वेश्चन। बाकी इन तिथियों में जो आपका जो आयोजन हो रहा है ये महोत्सव, इसमें केवल और केवल सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, लेकिन हाँ इनके डेट से क्वेश्चन बन सकता है। ठीक, ये आपके सिरपुर, महासमुंद जिले के सिरपुर में ये सिरपुर महोत्सव का आयोजन हुआ। नेक्स्ट है अरपा महोत्सव। ठीक, अरपा महोत्सव का जो आयोजन है, अरपा महोत्सव का आयोजन आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही में, ठीक है, गोरेला पेंड्रा मरवाही में अरपा महोत्सव का आयोजन हुआ। अरपा महोत्सव का आयोजन 4 फरवरी से लेकर के 12 फरवरी के मध्य इस महोत्सव का आयोजन हुआ, जिसमें अलग-अलग सांस्कृतिक कार्यक्रम, खेल प्रतियोगिता भी रखा गया, मैराथन भी रखा गया, साइक्लोथॉन भी रखा गया, आरोग्यम योगा भी रखा गया और योग रिट्रीट, ये सभी के सभी जो है अरपा महोत्सव के, अरपा महोत्सव में जो है ये सभी के सभी आपके सम्मिलित किए गए थे। ठीक, तो अरपा महोत्सव का आयोजन का किस जिले में होता है? ये होता है आपके गोरेला पेंड्रा मरवाही जिले में। नेक्स्ट है आपका गिधवा परसदा पक्षी महोत्सव 2023। विश्व आर्द्र भूमि दिवस के अवसर पर 2-3 फरवरी, ठीक है, 2 एवं 3 फरवरी, दो दिवसीय आपकी गिधवा परसदा पक्षी महोत्सव का आयोजन हुआ था। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। गिधवा परसदा कहां है? ये मौजूद है आपके बेमेतरा में, ठीक, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अमृत धारा महोत्सव। अमृत धारा महोत्सव ये जो है आपके अमृत धारा जलप्रपात, अमृत धारा जलप्रपात किस जिले में है? ध्यान दीजिएगा, अमृत धारा जलप्रपात जो है ये आपके मनेन्द्रगढ़ जिले में है, ठीक है, मनेन्द्रगढ़, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, मनेन्द्रगढ़ जिले में स्थित है, ठीक है। इससे पहले जो है आपका अमृतधारा महोत्सव का आयोजन कोरिया में होता था विभाजन से पहले। अभी जो है इसका आयोजन अमृतधारा जलप्रपात ग्राम लाई, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर जिले में इसका आयोजन हो रहा है। महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर हर वर्ष की तरह इस साल भी मनाया जा रहा है। यानी कि कब आयोजन हुआ? 18 फरवरी को, 18 फरवरी, 18 और 19 फरवरी, ठीक है, 18-19 फरवरी को जो है इस महोत्सव का आयोजन हुआ।
याद रख लेना, डायरेक्ट प्रश्न बन सकता है। अब कुछ सिंगल वन लाइनर विविध है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका गुडरी झरना। गुडरी झरना भी हाल ही में चर्चा में रहा, यह है आपके रायगढ़ जिले में। सेकंड नंबर पर है फेमिना मिस इंडिया छत्तीसगढ़ 2023 का खिताब। यह खिताब जीता है रायपुर के रहने वाली अदिति शर्मा ने। फेमिना मिस इंडिया छत्तीसगढ़ ये खिताब अभी जीत चुकी है। अब ये जो है फेमिना मिस इंडिया, ठीक है, यानी कि नेशनल लेवल पर जो आपका मिस इंडिया जो कॉन्टेस्ट होता है वहां पर अब ये छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व करेगी, ठीक है। इन्हें छत्तीसगढ़ का तो टाइटल मिल गया है, अब ये जो है छत्तीसगढ़ से जाकर के आपके नेशनल लेवल पर छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व करेगी। नेक्स्ट है सर्वश्रेष्ठ महिला कृषक सम्मान, यह सम्मान जो है प्रदान किया गया रायगढ़ के रेखा अब्राहम कुजूर को। नेक्स्ट है राज्य स्तरीय millet carnival fest. Millet carnival fest जो है 2023 इसका आयोजन हुआ 17 से 19 फरवरी 2023 के मध्य नेताजी सुभाष स्टेडियम रायपुर में, ठीक है। एक फेस्ट था जहां पे आपके मिलेट से बने हुए प्रोडक्ट के स्टॉल लगाए गए थे। तो millet carnival millet carnival fest 2023 का आयोजन कहां हुआ पूछा जाए तो रायपुर में हुआ 17 से लेकर के 19 फरवरी के मध्य। पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के कुलपति, देखिए पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के कुलपति बनाए जाएंगे प्रोफेसर सच्चिदानंद शुक्ला। ये जो है 10 अप्रैल के बाद शायद आपके पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय कुलपति बनाए जाएंगे, ठीक है। अभी इनका नाम जो है आपका सेलेक्ट हुआ है कुलपति बनाए जाने के लिए, तो अगले कुलपति होंगे प्रोफेसर सच्चिदानंद शुक्ला। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा ग्रामीण औद्योगिक पार्क, ठीक है, रिपा ग्रामीण औद्योगिक पार्क ये स्थित है बस्तर जिले के तुरेनार में। सरस्वती साइकिल योजना 2023-24, यहां पे ईयर देखना 2023-24। सरस्वती साइकिल योजना क्या है? नौवीं पास छात्राओं को स्कूल आने जाने के लिए निःशुल्क साइकिल प्रदान किया जाता था, ठीक है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका सरस्वती साइकिल योजना है ये केवल छात्राओं को, ठीक है, छात्राओं को यानी कि आपके गर्ल्स, गर्ल्स के लिए ये आपकी योजना लाई गई थी, ठीक है। अगर कोई आपकी छात्रा, ठीक है, कोई छात्रा यानी कि कोई लड़की नौवीं पास होती है तो उसे जो है घर से स्कूल आने जाने के लिए साइकिल, निःशुल्क साइकिल प्रदान किया जाता है। लेकिन अब प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया है कि 2023-24 से आपके छात्राओं के साथ साथ छात्रों को भी निःशुल्क साइकिल प्रदान किया जाएगा, ठीक है, यानी कि बॉयज एंड गर्ल्स दोनों को जो है निःशुल्क साइकिल प्रदान किया जाएगा इस सरस्वती साइकिल योजना के अंतर्गत। तो ये था आपके फरवरी महीने का करंट अफेयर जो कि होता है समाप्त। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।